मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि अगर इतना कुछ हो रहा है और पिछले एक साल से हो रहा है तो इतनी हाहकार क्यों मची हुई है बताइए ना कल ये तस्वीर देखिए दोस्तों कल इस तस्वीर को देकर दिल्ली के जी टी बी अस्पताल के डॉक्टर्स में आसू आगए क्यों आप जानते हैं क्योंकि लगातार दिल्ली के उपमुख्यमंत्री भी कह रहे थे कि दिल्ली में अक्सिजन जो है मेडिकल अक्सिजन जो है व इसा क्यों हो रहा है वो भी देश की राधानी दिल्ली में और उससे भी बड़ी बात जो खबर मैं आपको दिखाने वाला हूँ वो होश उड़ा देने वाली है। प्रदेश भी शामिल था और उससे भी बड़ी बात इस खबर के मताबिक पिछले साल इसी वक्त यानि कि 2020 में भारत ने करीब 4500 मिट्री टन भीजी ती इसका अर्थ क्या हुआ इसका अर्थ है हुआ कि इस साल भारत ने दुगना कर दिया आक्सिजन विदेशों में भेजे ज में आपको पहले से प्लानिंग करके रखनी पड़ती है मैं यह समझना चाहता हूँ इस खबर का मुझे जवाब दीजिए जो इस वक्त आपके स्क्रीन्स पर है और मैं आपको बता दूँ क्योंकि मीडिया तो इस मुद्दे को नहीं उठाने वाली है कॉंग्रेस ने इस प सरकार ने कुरोना का खत्रा होते हुए भी दो गुना ऑक्सिजिन देश के बाहर भेज दी ऑक्सिजिन की कमी से हुई मौतों का जिम्बदार कौन है बहुती सीधा सवाल है बहुती जायस सवाल है मैं से राजनीतिक सवाल नहीं मानता हूँ क्योंकि ये सवाल पूरी तरह से तत्यों पर आधारित है, प्रधान मंत्री जब आप देश को या आशवासन देते हैं कि आपने Oxygen पर काम किया है तो ये हकिकत क्यों है अच्छो तो जैसे ये खबर सामने आई कि जनवरी में सरकार ने Oxygen विदेशों में भेजी थी जबकि देश में उसकी जरूती तो सरकार का प्रचारतंत्र जो है वो सक्री हो गया आपकी स्क्रीन्स पर दोस्तों यहें एनाई की संपादक स्मिता प्रकाश और उन्होंने यह जानकारी साजहा किये इस जानकारी के मताबिक सरकार ने medical oxygen नहीं भेजी थी विदेशों में सरकार ने industrial oxygen भेजी थी योगी जी ने जो शब्द एनाई के लिए इस्तेमाल किया था ना बिलकुल सही किया था सबसे पहले तो मुझे एक बात बताईए इंडास्ट्रिल उक्सिजन और मेडिकल उक्सिजन अस्पतालों के लिहाज से दुनों में क्या फर्ख है कोई फर्ख है क्योंकि इंडास्ट्रिल उक्सिजन से भी लोगोंको मदद मिलती है अगर ऐसा नहीं ह celery उता तो आपके screens पर दोस्तों ये 18 April का order है खुद सरकार का, सरकार ने industrial oxygen जो है वो अस्पताल को भेजनी शुरू कर दी है क्यों? क्योंकि अगर industrial oxygen का काम आम लोगों के नहीं आता, तो आप मुझे बताईए सरकार ये आदेश क्यों पारित करती? जिसके अंतरगत, वो industrial oxygen को अस्पतालों में भेज रही है तो मैं समझना चाहता हूँ ANI से, मैं समझना चाहता हूँ सरकार से, कि आप इस तरह का दुश प्रशार क्यों कर रहे हैं मान लीजिए कि आप लोगों ने घलत प्लानिंग की थी मान लीजिए कि आप लोगों से घलती हो गई है तेश की जनता के सामने अपनी घलती मान लेने से आप छोटे नहीं हो जाएंगे मगर आपने अपने पालतूं को लगा दिया है तो जैसे मैंने का ना बिलकुल सही शब्द का इस्तमाल किया था योगी जी ने अब मैं देश की जनता को सुनाना चाहता हूं कि कल आपने क्या कहा सुनियों उनकी बात इस बार कोरोना संकट में देश के अनेक हिस्से में ऑक्सिजन की डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ी है इस विशे पर तेजी से और पूरी सम्वेदन सिल्टा के साथ काम किया जा रहा है केंद्र सरकार, राज्य सरकारे, प्राइवेट सेक्टर, सभे की पूरी कोशिश है कि हर जरुरत मन को आक्सिजन मिले आक्सिजन प्रोडक्शन और सप्लाई को बढ़ाने के लिए भी कई स्तरों पर उपाई किये जा रहे हैं राज्यों में नए ऑक्सिजन प्लांट्स हो, एक लाग नए सिलिंडर पहुंचाने हो और द्योगी इकायों में इस्तिमाल हो रही ऑक्सिजन का मेडिकल इस्तिमाल हो ऑक्सिजन रेल हो, हर प्रयास किया जा रहा है इसलिए मैंने कारकरम की शुवात में आपसे कहा, कि प्रधानमंत्री कल जो ये भाशन दे रहे थे, वो किस ग्रह के लिए या किस ब्रहांड के, किस भारत के लिए उनका ये बयान था अगर आप लोग अवेंजर फिल्म्स देखते होंगे, कुछ ऐसी फिल्में हैं, माल्टि वर्स ये बताया जाता है कि सिर्फ एक ब्रहांड नहीं है, या सिर्फ एक प्रिथ्वी नहीं है अलग अलग धराओं पे अलग अलग प्रिथ्वी आएं, मुझे लगता है प्रधान मंत्री किसी और प्रिथ्वी के लिए अपनी बात कह रहे थे, किसी और प्रिथ्वी में बसे भारत के लिए अपनी बात कह रहे थे, जहां पर सब कुछ खुशहाल चल रहा है सबसे बड़ी बात दोस्तों प्रधान मंत्री अपने भाषण में क्या कहते हैं इस पर गौर कीजे प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने अपने इस भाषण में बच्चों से भी अपील की और उनका भाषण क्या कहता है आपकी स्क्रीन्स पर अपने बालमित्रों से एक बात विशेश तोर पर कहना चाहता हूँ मेरे बालमित्र घर में ऐसा माहौल बनाएं कि बिना काम, बिना कारण घर के लोग घर से बाहर ना निकलें आपकी जिद बहुत बड़ा परिणाम ला सकती है प्रधान मंत्री, आपके शब्द मैं आप ही को याद दिलाना चाहता हूँ आसन सोल में आपने राली की थी, आपको याद है आपने क्या कहा था कि मेरी नजरे जहां तक जाती हैं मैं भीड देख रहा हूँ पहले तो आप अपने इस भाशन को सुनी, सुनी मैं जहां देख सकता हूँ, मुझे लोग ही लोग दिखते हैं, बागी कुछ दिखता ही नहीं है तो बच्चों को तो आप ये मश्वरा दे रहे हैं, कि घर से बाहर ना निकले मगर उनके माबाप को आप हजारों की तादाद में पश्रिम बंगाल के अपनी रालीज में बुला रहे हैं तो प्रधान नंत्री ये दोनों बातें जो है ना, ये बहुत अटपटी लगती है इसमें मुझे दोहरे माबदन दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि बच्चों को तो आप कहते हैं, घर में रहो अपने माबाप को घर में रखो, मगर उनके माबाप को आप बाहर बुलाते हैं और फिर पश्रिम बंगाल के अंदर, एंडी टीवी की इस खबर के मताबक पश्रिम बंगाल के अंदर 200 फीसिदी कोरोना बढ़ गया है जबकि अमिट शाह ने बिलकुल इसके उलट गलत बयानी की थी मगर अब जो मैं आपको खबर बताने वाला हूँ, वो बताता है कि पश्रिम बंगाल के अंदर चुनावी रालीस करने का भारत को या पश्रिम बंगाल को क्या नुकसान हुआ है आपके स्क्रीन्स पर दोस्तों यह आज तक की खबर, इसका शीरशक देखिए कोरोना संकट देसी वेरियंट ने बढ़ाई एक्सपर्ट्स की चिंता बंगाल में दिख रहा है सबसे ज़्यादा असर खबर क्या है दोस्तों, मैं आपको पढ़के सुनाना चाहता हूँ आपके स्क्रीन्स पर नई दिली में CSIR IGIB में रिसरचर विनोज सकारिया ने अपने ट्विटर अकाउंट पर जानकारी दी है कि A484K एक खतरनाक वेरियंट है जो कि किसी तरह की प्लाजमा थेरिपी को भी चकमा दे सकता है इस नए वेरियंट के कारण अब बंगाल को लेकर चिंता बढ़ने लगी है क्योंकि इस जगा अभी चुनाव चल रहे हैं जिनके नतीजे दो मई को आने वाले हैं एक्सपर्ट का कहना है कि अभी ऐसा कोई सुबूत नहीं मिला है कि बंगाल में बढ़ते कुरोना के मामलों के पीछे इसी वेरियंट का हाथ है हाला कि इस वेरियंट से जड़े जो नंबर सामने आए हैं वो बंगाल में ही सबसे अधिक हैं कौन सा कोरोना है दोस्तों यह है E484 के बहुत ही खतरनाक वेरियंट यानि कि कोरोना का एक बहुत ही खतरनाक प्रकार और यह कहां मिल रहा है दोस्तों यह बंगाल में मिल रहा है जहां पर भारती जनता पार्टी ने ताबड तोड़ चुनावी रैलीज की राहुल गांधी कहे चुके हैं कि मैं चुनावी रैलीज नहीं करूँगा ममता बैनर जी तक ने चुनाव आयोग से अपील की कि तीन चेरणों की बजाए आप एक दिन में जो हैं वोटिंग करवा दें चुनाव आयोग भी नहीं मान रहा है और भारती जनता पार्टी भी नहीं मांग रहे हैं क्योंकि भारती जनता पार्टी का लक्ष है कि मुझे किसी तरह से पश्यमंगाल जीतना है आपके सामने परिणाम देखिए दोस्तों और कल आपने ये भी कहा था कि आज चुकी राम नव्मी है हम सबको मर्यादा का पालन करना है अनुशासन का पालन करना है मैं आप किसे पूछना चाहता हूँ प्रधान मंतरी चुनावी रालीज तो हम देख चुकी हैं आपकी अब इन तस्वीरों को देखिए 36 गड़ की तस्वीरे हैं आप देखिए अमिश्शा पहुँच गए अब इस वीडियो में या वो जो तस्वीरे मैंने आपको दिखाई उनमें समानता क्या है उसमें समानता ये है कि चाहे वीडियो हो चाहिए तस्वीर जिसमें वो भुपेश बगेल के साथ दिखाई दे रहे हैं अमिश्शा ने कहीं पर भी मास्क नहीं पहना हुआ है अमिश्शा इसी तरह से अपने रोड शोज में भी मास्क कभी नहीं पहनते है मुझे चिन्ता सिर्फ अमिश्शा की सेहत की नहीं है मुझे चिन्ता इस बात की है कि आप देश की जनता को क्या सबक दे रहे हैं आप देश की जनता को क्या सीख दे रहे हैं और कल ही भारती जनता पार्टी की असम सरकार फर्मान लेकर आई है कि बढ़ते कुरोना को देखते हुए हम कुछ सخت नियम सामने लेकर आ रहे हैं ये देखिए आपके स्क्रीन्स पर ये तमाम सक्थ दियम है जो वहां की असम सरकार लेकर आई है और कुछ दिनों पहले वहां के जो मंत्री हेमंत विस्वशर्मा जो अगले सीम हो सकते हैं उन्होंने क्या का था? कि असम में कोई कुरोना नहीं है हमें किसी बात का डर नहीं है ये तो बस कालपनिक है कुरोना का डर इंसान के जान की कीमत ये है प्रधान मंत्री इसलिए मैं बारवार कह रहा हूँ कि आपका जो कल बयान था मुझे तो नहीं लगता कि वो बयान जो है भारत के लिए दिया ग उनसे आग रहे हैं कि वो जहां हैं वही रहें राज्यों द्वारा दिया गया ये भरोसा उनकी बहुत मदद करेगा कि वो जिस शहर में हैं वही पर अगले कुछ दिनों में वैक्सीन भी लगेगी और उनका काम भी बंद नहीं होगा यानि कि अप प्रधान मंतरी नारेंडर मोदी राज्यों से कह रहे हैं कि आप श्रमकों को रोक कर रखें, और पछले साल क्या हुआ था प्रधान मंतरी ये अपील खुद के दम पर कर रहे थे, की आप छोडके ना जाएं, या आप बिलकुल वहीं पर रहें, क्या हुआ इस ए पहले तो आप अपील कर रहे थे, अब जो आप ठीक रहा है, राज सरकारों के सिर पर फोड़ रहे हैं, ये तमाम बातें आपको अटपटी नहीं लगती, कल तो मुझे समझ नहीं आया कि प्रधान अंत्री नरेंद्र मोदी राश के सामने जो आये, उन्होंने ये बातें क्यो इतर बातें जो हैं, वो हकीकत से कोसो दूर थी, ऑक्सिजिन की आपने बात की, आपके सामने हालत क्या है आप जानते हैं, तरही माम मचा हुआ है, आपके पास एक साल था, इस एक साल में आपने कुछ नहीं किया ना, आपने हिल्थ इंफ्रेस्रॉक्शर को मजबूत किया, उल्टा, आपने अपने आक्सिजिन जो है, वो दूसरे देशों को भेज दी, जैसे कि मैंने आपको उस खबर में बताया, आज इन तमाम सवालों का जवाब भारती जनता पार्टी को देना पड़ेगा, देना पड़ेगा आपको, और आप जो है, दूसरे विपक्ष के ने आतों के, और सबसे दुख की बात दोस्तों, इनका जो प्रचार तंत्र चल रहा है, मैं आपको दिखलाना चाहता हूँ, आपके स्क्रीन्स पर ये हैं अनुपम खेर, ये तस्वीर दिखा रहे हैं अपने सिर की, और लिख रहे हैं आज की हेडलाइन्स, मुझे बहुत अफ आस्ता देखी थी, ये शक्स मेरे बच्पन की रुमानियत का हिस्सा था, आज की तारीख में आप इसके पूरे ट्विटर टाइम लाइन पर जाईए, इसमें एक शब्द मजदूरों की विथा पर नहीं कही है, एक शब्द नहीं कही है, और सरकार का जहरीला प्रॉपगैं कर दिये गए थे, बीजेपी के आईटी सेल ने उसे सारवजनिक कर दिया था, हमें भर-भर के गालिया दी जारी थी, तब ये आदमी यही अनुपम खेर सामने आया था, जब हमने गुहार लगाई थी पुलीस से कि हो क्या रहा है भाई, हमें क्यों निशाना बनाया जा रह तब इस आदमी ने आकर ये कहा था कि कुछ लोग हमारे जोश में खलल डाल रहे हैं, मानो ये कह रहा हो कि हम जो गालिया दे रहे हैं, कुछ लोग उसमें खलल डाल रहे हैं, मैं आनुपम खेर की बात क्यों कर रहा हूं दोस्तों, क्योंकि जब कोई ग्रेटा थनबर्ग य इस तरह से सरकार अंकुष डाल रही थी, इंटरनेट बन कर रही थी, जब उस पर ये तमाम लोग बोलते हैं, तो उसके जवाब में ये तमाम चेहरे सामने आ गए थे, सचिन तेंदुलकर, अक्षे कुमार, सुनील शेटी, सबी लोग सामने आ गए थे, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, इन में से कोई भी आदमी, अपने ट्विटर टाइम लाइन पर, बात कर रहा है, ये अनुपम खेर, डॉक्टर डाइंग, तुम सही माइनों में डॉक्टर डाइंग जैसे खलना है को आँँ, अनुपम जी, आप सही माइने में खलना हैं के, आपने अब तक कुछ बोला हैं गरीबों के बारे में, ये तमाम जो नकली सेलिबरिटीज हैं हमारे, इन्होंने बोला है,